तो दोस्तों नेक्स हम आगे बात करते हैं इस अप्टर में प्रोग्राम और सौराजिस पार्टी इंसाइड दा काउंसल मतलब इनका मक्सद तो यही था ना कि हमें लॉव मेकिंग बॉड़ी के अंदर जाकर जो है वो अटकले पैदा करनी है फ्लॉस को हाइलेट करना है है ना और प्रॉपर तरीकी से लेशलेशन है जिसमें हिंदुस्तानियों की वोईस देखे उसको हाइलेट करना है रहे तब पार्टी डिसाइड़ेट एट वेनेवर पॉसिबल इट वूड नमबर वन रिफ्यूस सप्लाइज और थ्रो आउट वो सारे के सारे यहां के पैसों के करते हो ठीक है जो बनाते हो budget मतलब जो भी घरचा या तुम्हारी यहां पर हो रहे बेट रिफ्यूस सप्लाइज कि भाहरती कोई भी चीज तुम्हारी ना है यहां पर हमार favor न अबरपर ना जा है Mooi loads फिनिश बूड प्रोर सेस को पर यह इनकी हाथ में काफी जादा पावर रहती है वी विल थ्रॉट आट अल दे प्रपोजल्स वर लेजिसलेटिव एक्टमेंट्स जिसके थूँ ऐसे जो कानुन बनते हैं जिसके थूँ भीरोक्रेसी जो है उसको पावर मिल जाती है और देखो यह जो डर था यह क्लियर हो गया अब मेंबर्स का कि अगर यह लेजिसलेटिव काउंसल में जाते हैं पार्लिमेंटरी वर करते हैं तो इन्होंने बोला अपने साथ तरीके से कि जब जुरत हो कि हम यह सारे काम करेंगे इंसाइड था काउंसल तब पार्टी डिसाइड एड वनेवर पॉसिबल इड़ फॉसके बाद यहां की यहां का जो पैसा है वह भार ना जाए इंग्लैन ना जाए बैचेकिंग अल अक्रिविटीज डिटीज इन्टो एक्क्वाटेशन और कैसे हम बढ़ा सकते हैं नैशन इकनॉमिक इंडेस्ट्रियल अंड कमर्शन इंटर्स को बेश के तो सवराजिस की क्या एक्टिविटी थी काउंसल के अंदर सवराजिस एक्टिविटी इन्टा काउंसल इलेक्शन जो हैं नवंबर 1923 में होने थे चुनाओं को टायम माझ जाता है 141 इलेक्टिट सीट्स में से सवराजिस को कितनी मिली 42 and a clear majority in the provincial assembly of the central provinces जो provincial assembly थी central provinces की भहाँ पर تو clear majority मिल गई in legislatures in cooperation with the liberals and independents like कुछ निर्दली लूग भी थे लाइक जिनना, कौन जिनना? मौमद अली जिनना and माल भिया, कौन माल भिया? मदन मोहन माल भिया सुराज़स वो अना मैजोरिटी तो मेजर एचीपटिशन की क्या रही है? विद कॉलीजिन पार्टनर्स लाइक माइंडेट जो leaders थे जो कि देश की आजादी चाते थे या फिर जो ये चाते थे lawmaking प्रग्रिया में हिंदुस्तानियों का युगदा नो सवराजस outvoted the government several times एक बार इनके election रणने की देरी थी और यही ये no changers को इतने time से चिला चिला कर समझाने की कोशिश कर रहे थे और मिलीना इनको देखो सीटे और वोट मिले की यह नहीं मिले सवराजस outvoted government several times even on matters related to budgetary grants and past adjournment motions अब यानि की अठकल ही जो पैता जो करना चाह रहे थे कि अंग्रेज कोई भी जो कानूनी प्रग्रिया लेकर आते हैं और इतना ज़्यादा पैसा हमारे देश का बरबाद करकर के इंग्लेट भेजते हैं अपने luxury life को जो enjoy कर रहे हैं और हम भी देखना चाहते के कौन सा पैसा budget की दुरूब पास हो जाता है लेकिन उसका ground level पर कोई असर तो देखने को मिलता ही नहीं है इन लोगों ने सारे की सारे matters में अटके लिए पैता करना शुरू करी इनकी voice भी of important थी legislative bodies में legislative councils में and they passed adjournment motion for the same for various divisions चोंकि दिये जा रहे थे legislative council के अंदर they irritated through powerful speeches on cell government कि सुराज का सपना में पूरा करके दो they demanded civil liberties and industrialization in the situation का महल कितना था वारत के अंदर कितना था ना के बराबर बिठर भाई पटेल ही वो बिठर भाई पटेल वस एलेक्टेट स्पीकर वस एलेक्टेट असपीकर ऑफ Central Legislative Assembly 1925 सुराजिस ने क्या करा they defeated public safety bill in 1928 which aimed at empowering the government to deport undesirable and subversive foreigners क्या करने के लिए यहां पर हकुमत का दंका और ज्यादा बजाने के लिए तो एक बिल आयता इस के लिए public safety bill लेकिन इड़ वस डिपीड़ेड बाइड एक्टिविटीज दे फेल्टा पॉलिटिकल वैक्यूम अट टाइम वैंधा नैशनल मोव्मेंट वस रीकुपिंग इट्स स्रेंथ दुबारा गेन करें की कोशिश करें क्यों गांधी जी बहुत ही जल जल से चुटने वाले हैं और दुबारा पॉलिटकल सीन की ऊपर आकर एक और बड़ा अंदोलन एक लाउंच करने वाले हैं if they expose the hollowness of the month what is key you know, Montaig to show to reforms, they demanded that the council should be used creatively in the year from 1924-25. This year rested many victories of for the Swarajis is the lister of assembly, here they succeeded in throwing out the budget forcing the government to rely on its power of certification स्वराजेस resorted to adjournment motions budget pass नहीं होने दिया adjournment motion पास करते रहे and they raised inconvenient questions to expose the misdeeds of the alien government आपको पता है न बापर लेस्टर काउंसल के अंदर lawmaking जब भी प्रक्रिया होती है तो तू-तू-मै में चलती है है ना कि इसके बीचे मकसल बताओ इसके बीचे aim बताओ कि क्यों लेकर आये जा रहा है इससे क्या होगा जो पहला जो budget पास हुआ था प्रपोसल जो पास हुआ था उसका ही पैसा भी तक पूरी तरीके से लगाई नहीं कि आए इस activity के अंदर मतलब इन्होंने बहुत जदा uncomfortable इसके अंग्रेजो के लिए ठीक है रीजन पर टेग्लान अस्वाराजिस पाटी दियर वस गवर्मेंट क्रेट डाउन अन्दर स्वाराजिस तोड़्स आ इंड आफ रैंटीविटीफॉर सरकार समझ गए कि स्वाराजिस का एम क्या मक्सथ क्या है और सरकार ने इनको टार्गेट करना शुरू करा और सो हिंदू-मुस्लिम टेंशन प्रेजेंस ऑफ रियक्शनरी एलिमेंट्स ऑफ बोथ अग कम्यूनिटीज विदिन दा स्वाराजिस पाटी इट क्रीटेड डिफिकल्ट सिटूइशन तो रिजन्स क्या है रिजन्स में बहुत सारे रिजन्स है जैसे कम्यूनिल पॉलिटिक का राइज होना इंटर्नली डिवाइड होना इनका यह ओफिस से काफी साथ आपने जिस पोस पे थे उससे अट्रैट होने लगे अब यह वाला डर जो है लिवर ओफ ऑफिस यह डर देखो यहाँ पर जो नो चेंजर का पॉलिकल करॉप्शन काइंड ओफ यह डर सही नजर आ रहा है न डैथ ओव सियाधास दे फेल दो रिजिस्ट आप पर्क्स एंप्रिश्ट पावर वही पॉलिकल करॉप्शन यह सरे तो हम बात करते हैं राइजिंग कम्यूनिल पॉलिक्स की नमबर बन रिजन कहीं सारे हिंदूस यह मानने लगे थे इस टाइम पर कि इनके इंटरस हाई लेट नहीं करे जाते हैं या फिर इनके इंटरस सुरुक्षत नहीं रहेंगे सौराजिस पार्टी के हाथों में सौराजिस ने इसके अलावा हिंदूस का सपोर्ट तो खोया एक होया मुसलमानों का सपोर्ट भी काफियत तक खो दिया जब सौराजिस पार्टी ने की इशू को सपोर्ट नहीं करा था इशू क्या था टेंट्स का मुद्दा हो गया था अगेंस अजमेंदार से बंगॉल और बड़े सारी जो टेंट्स हैं मुसलमान थे तो उनको लगा हमारी बात रेजी नहीं करी जा रही है तो यह पार्टी एंटी मुसलम है उसके बाद अच्टिविटीटीस ऑफ हिंदू महसभा और सौराजिस पोदीशन जहां मैं आपको एक बाभ पताता हूँ हिंदू महस महसभा पहली बार कोई मुसलमान हिंदू महसभा का प्रिशन बना और वो थे हकी मजमुल खान एक बार के लिए बनाए गया था उनको से कुछए अँड़ कोलिया है तो सव राजिस ने मुसलमानों को शापरच भी हो दिया था कि जो टेनेंट से जब्धारों के खिलाब उनका कुछ तसल चल रहे थी तो बड़े सारे तेनेंट या मूंचनमानी को लगा सराजिस को ध्यानी निया मुसलमानों के प्रतिकिया थ सब्सक्राइब करते हैं and the activities of the Hindu Mahasabha also begin to the Swaraj's position internal divisions Swaraj party सब्सक्राइब आप इसको कहलो it was divided into responsivist and not responsivist सब्सक्राइब इंटर इंटरनल डिवीजन की बात हो रही है इनको आप pro changers या no changers मा समझना कि Swaraj's versus no changers नहीं या पर बात हो रही है responsivist और non-responsivist की responsivist कौन-कौन थे मदन मोहन मालिया जी लाला लाजपतराई जी और एंसी केलकर क्या थे ये group क्यों बोले जारें को responsivist they advocated cooperation with the government and holding offices wherever possible इस मकसद से बनी थी पार्टी बताओ इनका तो मकसद यही था ना लेस्टर काउंसल के अंदर entry करकर सिर्फ विरोत करना जो गरत कानून है उनको criticize करना कभी भी यह था नकी अचेंड़ा में कि हम cooperate करेंगे government के साथ और जो वह में office देंगे hold करने के लिए हम hold कर लेंगे उनको यहां नहीं की यहां पर यह क्या चीज जलग रही है क्या चीज जलग रही है जलग रही है अच्छा अगला पर नहीं पर रही लिए लिए रफ ऑफिस यह तोगला पर नहीं है विए रस नौट रिस्पोंसिविस्ट यह एक लॉतित मोटिला नहरू ही विड्रिव फॉम्ट लिश्टेश्टर्स इन 1926 जब स्योगरी मिल रहा साथियों का जब वही कहने के लेट्स गिव आवर कोपरेशन तो गवर्मेंट होगी पुरानी वाली इसका मतलब तो यह है अंग्रेज अपने खिलाब विरोत प्रदर्शन को शांत करने के लिए आपका कोपरेशन पाएंगे आपको आप शांत हो जाओगे आप तो कभी कोई विरोत प्रदर्शन करोगे नहीं राइट मोदिला नहरू जी को यह वाली बात पसंद नहीं आई एंड ही बिट्र फॉन दे लेस्टेश्टर इंट्रेश्ट इसक्स रिजैन कर दिया इन सारी चीज़ों में श्रया एक चीज़ गायवा बताओ क्या यह जितना घटना करम चल रहा है अभी पूरा क्या गायव है यहां से बड़े टैंस बड़े हां बड़े टैंस से कुई कर्वा चौत नहीं रख रहा है आप अभी आएंगे आएंगे अभी उनको तो पता न कि दूसरे कोई भी गल्ती करें करवा चौत तो मैं रखके बढ़ूगा एक बंदे को साइड कर लिया था यादा ने पड़ा था मने तुम साइड वो ऐसे नहीं रखते करवा चौत जब टाइम आएगा मैं रखूंगा बहुत अच्छे तरीके से लिवर अफिस स्वराजिस एंटर एंटर्ड कांसिल्स विट डिकलियर्ड अब्जेटिव ऑप इस्टिफ रिजिस्टेंस तुद गवर्मेंट एसी एंटर कर रहे थे न यहीं था निका मक्सद और शिर्शनली जब वो कोई उल्टी सीती लेकर आ रहे हैं जो कि हमारे खिलाफ है हावर तो स्पिर्ट ऑफ रिजिस्टेंस एट सून गे वे टू कोपरेशन वह जो उपर वाला पॉइंट है उसी का पॉइंट है यानि कि लिवर ऑफिस वाली बात किसके लिए सही बैठती है रिस्पशुशंब सरॉस्टेंस में साराज सहमत्र कोक्राइग मदन मौरन मार भी हैं एंन्सी केलकर इनका नाम नहीं सुनते हैं कहीं कम सुनते हैं इस पर दिखान रखनांना इंसी केलकर पर जैसे आपने इन तीनों का नाम सुना होता है उपर हमेशा हिस्टी को पढ़ते हुए वल्लभाय पटेल रादन प्रसाथ सीधा जगोपलाचारी लेकिन एमेहनसारी का नाम नहीं है जानते हो आप ऐसी आप आपर मोतिलाल नेरु सीर्दास का नाम जानते हो अजमल खान का नहीं जानते हो तो यह एक्सेप्शन पर भी फोकस कर राता हो यूनिक नाम पर ठीक है यह एडवोकेटेट कोपरेशन वित गवर्मेंट और होल्डिंग ऑफिसेज वेरेवर पॉसिबल और के रीजन से एकलाइन के सीर्दास जी की मृत्तियों मृत्तियों हो गई थी 1925 में स्वाराजिस पार्टी वीक हो गई थी स्वाराजिस जो है दे लेटर पॉलिशी तो कोडिरेट दियर मिलिटेंसी इंसाइड लिशेचर विता मास्ट चगला उटसाइड जो वो कह रहे थी नहीं कि दो तरफाला लाई होगी वो दो तरफाला लाई नहीं चल रही थी अब द कर रिस्वांस पाएंगे फिर हमें इंटरनल स्टर्गल करेंगे राइड इंसाइड दा लिशेचर स्वाराजिस फेल तो पर्सू दा पॉलिशी ऑफ कॉंसेंट इन यूनिफॉर्म अब्सक्शन और अब्सक्शन और अब्सक्रिस्ट स्टाटिजी इंदा काउंसिल वो जो सीटें ओफर कर रहे हैं इंग्रेस वो नहीं मिनेंगे आपको स्वाराजिस फेल तो रिजिस्ट पर्क्स और प्रिफिजिस ऑफ ओफिसेंट पावर श्रया आगे गांधीजी इंटिट्यूर्म स्वाराजिस्ट ठीक है ही वस कंप्लेटली अगेंस अधा एंट्रिंड अलशीट कांशल क्या का इन्व हूर मैं तो पहली क्याता था he believed that entering the legislative council was against the principle of non-violence and non-corporation entering the legislative council was against the principle of non-violence and non-corporation कहां आप legislative bodies में एक member बनने जा रहे हो और कहां ये दोनों चीज़े non-corporation non-violence however he moved towards a reconciliation with the स्वराजिस due to following reasons उन्हें बोला स्वराजिस पूरी तरीके से गलत नहीं है गांदी जी अभी तक अपनी बात जोकी माने जाते हैं कि अपनी बात थोपते थे पहली बार वो ये बोल रहे हैं कि स्वराजिस्ट ने जो decision लिया जब मैं जेल में था जब non-corporation movement बिलकुल अपने शांती भवस्था से कोई कोई movement नहीं चल रही थी कोई अंदोलों नहीं चल रहा था स्वराजिस जब उन्होंने जाना स्वराजिस चल क्या रहा है वतला पूरा गभुरा नैशनल सीम पर उन्होंने बोला स्वराजिस पूरी तरीकी से गलत रहे हैं गांदी जी फेल्ट पॉब्लिक ओपोजिशन तुदर प्रोग्राम आफ कांसल एंट्री गांदी जी फेल्ट पॉब्लिक ओपोजिशन तुदर प्रोग्राम आफ कांसल एंट्री जनता जो यह नहीं चाहती के लोग है वो लेस्ट कांसल एंट्री करें इंट्री करें इड अब उन्होंने बाते यह रेस करी थे ना यह manifesto में इसके लिए गांधी जी ने बोला हाँ सही है बाते अब बिटेटर गांगरी जोगा है exploitation of resources self government का जो नारा है गांधी जी को ही माना करेंगे इससे सवराज से और हम जो है अंदर जाके दो तरफल अलाई करेंगे गांधी जी ने बोला manifesto तो उनका बढ़िया था सही है when there was a government crackdown on the स्वराजस towards the end of 1924 सरकार ने जब स्वराजस को शांतकंदी की कोशिश करी गांधी जी expressed his solidarity with the स्वराजस by surrendering to their wishes मान लिया गांधी जी ने उनके बातों को कि हाँ तुम सही कह रहो और मेरा पूरा पूरा support है तो जो बेल गांधी सेशन होता है Congress का 1924 में only session जहापर गांधी जी कौन थे President आ गया और बेल गांधी कहाँ पर है Karnataka Gandhi agreed that Swarajis would work in the councils as an integral part of the Congress Gandhi agreed that Swarajis would work in the councils as an integral part of the Congress of the Congress यानि की stand change Stand change Stand change हो गया कांधी जी का पहले जो की non-cooperational movement से पहले Jail जाने से पहले बोलते थे अभी ताख अब जो ये बात चल रही थी No Changers क्या क्या क्याते थे constructive work करो है ना तो constructive work क्या है No Changers devoted themselves to the constructive work that connected them to different section of the masses क्या था आश्रम जो है वो बनना शुरू है जहाँ पर young men and women worked among tribal and lower caste ये किसलिए करा गया affiliation के लिए यूजव खादी एंड चर्काव पॉप्लराइस्ट National Schools and Colleges were set up जहाँ पर ये students को train कर जाता था ये non-colonial ideological framework degree और jobs की तरफ जो attraction था they took the students to official schools and colleges तो इसलिए जब गादी जीने request करी थी नहीं उनसे कि ये सब छोड़ दो तो लोगों को career माला ऐसा ना लगगी कि career चिंग हम करेंगी कि जीवन में to National Schools and Colleges were set up significant work was done for Hindu-Muslim unity removing untratchability boycott of foreign growth and liquor and food flood relief constructive workers served as the backbone of civil disobedience as active organizers तो जो no changers के द्वारा जो constructive work अपनाया गया उसके कुछ criticism क्या है ये एक चीज या रखना heading से कुछ misinterpret मत कर लेना heading कहरी आपको criticism of the constructive work done by no changers criticism of the constructive work by no changers में समय लेना है जो वो no changers का तो work ये constructive work अपने ही काम को कुछ criticize थोड़ी ना करने लगेंगे दूसरे लोग क्या criticize कर रहे थे आप no changers को क्या criticize कर सकता है स्वराजिस्ट National Education benefited the urban and lower mental classes and rich presents only जो खादी को जो popular कर जा रहा है it was an uphill task since it was costed in the imported clothes आज भी सबसे नंका कपड़ा होता है खादी कपड़ा और जोर की पकड़के खीशतो तो तो तोकड़े हो जाएंग उसके वाइल कैंपेंग अपाउट the social aspect of untouchability no emphasis was laid on economic grievance of the landless and agricultural liberals comprising mostly the untouchables के untouchables की जब बात कर रहे हो तो उनका भी तो ख्याल रखो उनकी तो कोई बात ही नहीं और जिनके पास कोई जमीन नहीं है ठीक है जो agriculture workers है जो जमेंतारों से तरस्त हो रखे है although सवराजेस and no changers worked in separate ways they kept on best of the terms with one another they were ready to unite together for a new political struggle whenever required ठीक है यानि कि पार्टी तो नहीं टूटी यह तो अच्छी बात है ठीक है अब हम कोई सवराजेस लीडर्स और बहुत सारे जो no changers लीडर्स हैं और और जो लीडर्स उनके बार में देखेंगे 3-4 बेजेस लेकिन वह वाला काम हम करेंगे इस डिसकुश में दोस्तों फिलाल इतना ही ठीक यू बेरी मुच पर डिसकुशन